जै श्री कृष्णा, वेलकम टू है वलडर, आज की ये रिडिंग आपकी रिक्वेस्ट पे लाई जा रही है, आज हम ये जानेंगे कि जो आपका रिलेशन्शिप आपके पॉर्सन के साथ है, या था, वेटर चे आप नो कॉंटेक्ट में ही क्यों न हो, या इससे में अगर आपके पॉर्सन के साथ बात भी हो रही हो, तब भी ये रिडिंग आपके लिए है, क्या आप नहीं जाना चाहेंगे कि आपका ये रिलेशन्शिप लव पर बेस्ट है, या लस्ट पर बेस्ट है, विदाउट बेस्टिंग टाइम, मैं आपको तीन पाइल की चोईस दे रह आपके पाइल की रिली, ये कार्ड्स आपके मैंने प्री शफल कर रहे हैं, इसे मैंने शफल तो कर लिया था लेकि मैंने देखा रहे था, आप पी के सामने देखने लगी हो, पहला कार्ड है, टेन अप कप्स, क्वीन अप कप्स, सेवल अफ बांड्स, टू अफ कप्स, पाइल वन, सीधा बें स्ट्रेट आंसर पर आऊंगी, क्योंकि ये रिडिंग मुझे काफी स्ट्रेट नजर आ रहे है, आपका परसन सीरिसली आपको लव करता है, उसके अंदर आपको लेकर एक लव, प्यार बहुत ही ज़ादा है, ये कार्ड्स मुझे इ इतना मैं जरूर कह सकती हो, कि आपका परसन आपके साथ जो अपने connection फील करता है, उसे लगता है कि आप लोगों का जो relation है, वो soul based है, आप एक soul contract में आयो, पिछले जनम से आपका connection है, और इस बंदे के मन में बहुत ही emotions भरे हुए है, ये दोनों ही cards मुझे इस बात की clarity देत आपके साथ बात करकर आपके साथ टाइम स्पेंड कर उसे अपनी life का एक सबसे joyful period नजर आता है, आपके साथ बात करना, आपके साथ समय स्पेंड करना, आपके person का एक सबसे, कहते है न, बहुत ही जादा golden time period है, वो इसे इस समय right now मैं इतना महसूस कर सकती हूँ, बहुत ही म बहुत ही गाट करके चल रहे है अपने आपको, इसको मैं आपको असान भशा में समझा सकती हूँ, एक तो अपनी feelings को छुपाना, उसे denial mode पे डालना, कि नहीं जी मैं इसे प्यार नहीं करता है, यह नहीं करती, आपको show ना करना, जबकि सब कुछ आपके towards ilgrid है, उसकी life का, जोगर यह इंसान सुबह उठता भी होगा ना, morning से लेकर रात तक, यह आप ही के बारे में सोचता होगा, आप इसकी life का main point हो, main center of attraction हो, seven of wants का मतलब यह है कि यह person अपनी feelings से भाग रहा है, गाड करके चल रहा है, आपको अपने tours ही आने दे रहा, अगर no contact में भी इस person ने डा 9 of wants, okay, वाक्य में यह person बहुत ही जादा mind में बहुत जादा एक तरहां से stuck energy को महसूस कर रहा है, अपने आपको रोग कर बैठा हुए, गाड करके बैठा है, कुछ तो घबराट इस person को, मैं इसे भी clarify करना चाहूंगी, 3 of wants, आप ही के बारे में सोचता है, आप यह देखिए, यहाँ पर 7 of wants है, 9 of wants है, 3 of wants है, side fire, और आप इस person को देखिए, मन में प्यार भरा हुआ है, लेकिन दिमाग बहुत चलाने की कोशिश कर रहा है, कुछ घबराहट है, डर है, कुछ ऐसा है, जिसकी वज़े से यह एक dilemma म दर लगता है, इसे security महसूस नहीं होते, इसे किसी चीज का insecurity है, कि यह आपके इस relation में आगे बढ़ नहीं पारा, यह नहीं बढ़ पारी, दूर की सोचता है, आपको अपने आगे आने भी नहीं देता होगा, आपको भगा देता होगा, जैसे आप इसके personal front में जाने की कोशि करता होगा, यह ऐसे show करता होगा, कि आप में इंटरस्टेड नहीं है, और हाँ बात बता दू, आप में से जरतर लोग no contact situation में है, आप लोगों की बात नहीं हो रही होगा, इसे में राइट ना, कुछ को तो मुझे यहां पर long distance relation में नजर आ रहे हैं, आपका यह person बहुत सो पाय हुआ है, जिसकी वज़े से यह आपको अपने two words आगे बढ़ने नहीं दे रहा, आपके सा relation आगे नहीं बढ़ा रहा, क्योंकि आपके शायद, जो मुझे यहां पर message मिल रहा है, और मैं अपने intuition के base पर कह सकती हूँ, क्योंकि I am a psychic, तो मुझे लगता है, इस person नहीं ज और कहा भी होगा, आगे दिखते है, your voice is so soothing, तो इस person को आपकी voice बहुत पसंद है, और कहा भी हो, सकता आपको इनकी voice बहुत पसंद है, phones पे बात करना बहुत पसंद है, commitment phobia, तो आपके इस person को commitment phobia है, मन में प्यार है, सब कुछ है, लेकिन relation में आगे बढ़ना नहीं है, प् बहुत दिवाग लड़ाना है, दूर की सोचना है, लेकि बढ़ बात बता दू, अगर ये person दूर की सोच भी रहा है, घबरा भी रहा है, लेकिन इससे ये पता है कि इसकी जिन्दगी तो आपके साथ ही है, let's go, on vacation, तो आपका person आपके साथ गूमना चाहता है, time spent करना चाहत है, तो आप देखिए न, ये सारे cards क्या clarity दे रहे हैं, ये दे रहे कि आप इस person की इच्छा हो, center of attraction हो, और आप इस person के लिए बहुत कुछ हो, तो मैं यहाँ पर इतना शोर हो के तो कह सकती हूँ कि ये जो आपका relation है, ये love-based जादा है, अगर lust है, तो मैं इससे lust नहीं कहू होगी, आपको अगर ये reading पसंद आती है, तो पीस कमेंट बोक्स में जुरू बताईएगा, अगर चलता है, pile 2 की तरह, हाई pile 2, तो start करते हैं, तो ये मैंने cards पहले से shuffle कर रखे थे, ताकि time बच सके, तो मैंने card shuffle जुरू किये थे, लेकि मैंने देखे नहीं थे, अब आपके सामने ही देखने लगी हो, देखो, temples in reverse, queen of swords, the tower, port of wands, तो pile 2, आपकी इस relationship में कुछ तो हुआ है, कुछ तो ऐसा आप लोगों के बीच में हुआ है, unpredictable, जिसकी वज़े से आप लोगों की बात बंद हो गई है, अच्छानक, और यहां पर मुझे काफी ज़द स्कॉर्पियो नजर आ रही है, काफी फीर हो रही है, तो कुछ तो ऐसा कुछ है, जो hidden था, और अच्छानक आपके सामने ये इस person के सामने बंबन के उट पटा है, जिसकी वज़े से आपकी इस relationship में, आप दोनों ने बात करनी बंद कर दि और तू अगर मुझे बात नहीं करेगी या नहीं करेगा, तो यह मैं सोची हो कि मैं मर जाओंगा या मर जाओंगी, मैं तेरे बिना जी सकता हूँ, तुझे दिक्कत होगी, तो आपका ये person इस समय इस तरह की energy में मुझे फील हो रहा है, बट ये person कितना भी show of कर दे, कि ये person बहुत daydreaming करता है, ये करती है, ये बहुत fantasies में रहता है, ये प्रैक्टिकल नहीं है इंसान, मैं इतना कह सकती हूँ, आपके towards marriage को देखता है, जब भी ये fantasies में रहता होगा, ये रहती होंगी, daydreaming करता होगा, आपको ये wife, ये husband मानता होगा, और उसी तरह से ये आपको treatment मैं इसकी life का, जो भर नहीं पारा, जो समय समय पर कुरेट करा जाता है, और जिसकी वज़े से आपको दिक्कत हो रही है, actually इस person के past में कुछ ऐसा हुआ है, जिसकी वज़े से ये किसी पर trust नहीं कर पारा, sorry to say आप पर भी तो यहाँ पर टोगरा है, मैं इस पर clarify करना चाहू तो यह separation इसे मारस जा रहा है, मैंने कहा ना, daydreaming बहुत करता है, यह बहुत dreamy person है, यह practical नहीं है, इसमें सपने में ही शादी कर ली होगे, आप से बच्चे कर ली होगे, सब कुछ कर लिया होगा, यह वो person है, तो इसकी वज़े से आपको दिक्कत आती होगे, क्योंकि मुझ रहे हो, पर यह अपने आपको बचाने की चक्कर में, यह सारा नकाप पहन के बैठ गया, कि आपको शोग कर सके कि आपके बिना उसको गुजारा, जब कि यह आपे है नहीं, दिख नहीं होगे, यू आर माइपको कहा ना, fantasy, daydreaming, सब कुछ करना, यह person का गुजारा नहीं और एक प्रॉब्लम है कि यह person, वो person है, जो सब कुछ कर ले तक बैठे बैठे, कि initiate नहीं लेना, I think इस person की एक nature रही है, जो शायर स्टार्टिंग से कह सकती हूँ, कि सामने वालब करे, मुझे नहीं करने की शुरूलत है, सब कुछ अपने आप हो जाएगा, waiting for you to reach me, लीजिये, queen of sorts को इसने clarify करती है, waiting for you to reach me, मैं तो कुछ बैठाउं, I am happy, I am a cool dude, आजा भई, तिलको मेरी जुरूरत है, पर अंदर खुद की फटी पड़ी है, बात कूद करनी है, लागि तू आ कि मुझे कर ले, तो जुकना नहीं है, जब मैं यह reading कर रही हूँ, को कि इस परसुन को पता है, यह सारा गज़त है, और अगर यह आप मेल हो और आप अपनी फीमल के लिए देख रहे हो, तो भी यह चीज उस पर रेजूनेट होगी, क्योंकि उसके जो मैस्कुलन अनर्जी है, क्योंकि आपको पता है, हम में दोनों चीज़े होती है, फीमल अन स्कॉर्पियो कुषता है, यह उसकी कुंडली में स्कॉर्पियो बहुत जादा प्रॉमिनित है, किंग ओफ सौर्ट्स, ठोब को क्लिर किया है, किंग ओफ सौर्ट्स, क्वीन अफ सौर्स, अरे, आप दोनों इक दूसरे को टक्कर दे रहे हो, इसला मैं क्लिर कर दो, उसे ल राट आपकी जान जारी है उसले तो उसकी बी जान जारी है उसको इस इंसान को लगता अगर आफ फी में कि यह मेरी टक्कर की है ठीक expensive कि यह मेरे टक्कर की है ठीक है अगर इसका एगो है तो मेरे बहुत बड़ा एगो है और अगर आप मेल और फीमल के लिए देख रहे है तो उसको भी लगता है कि अगर यह अपनी अक्कर दिखा रहा है तो मैं भी किसी से कम नहीं मैं किंग और सोर्स को भी क्लैरिफाइ करना चाहूंगे तो यह परसन आपके साथ एक पैशनेट इनर्जी को फील करता है आप लोगों को जो रिलेशनशिप है मुझे यहां पे फिजिकल अट्रेक्शन पर ज्यादा नजर आता है यह परसन इस समय राइटन और जिस समय मैं य आपके ट्वर्स एक्शन भी अगर लेना चाहता है क्योंकि उसके लिए सेपरेशन इस किलिंग में तो आप उसके लिए परसनल ड्रग भी हो तो यह रिलेशन मुझे लस्ट बेस जादा नजर आ रहा है फिलिंग के मामले में और यह बात बता दू क्योंकि यहां पे क्वीन आप डूसरे से फिजिकल अट्रेक्शन जादा पील करते हो खुशन टू लव फिलिंग में आप डूनों यह बारे में सोच रहे हैं तो आप भी उनको बराबर उत्वा ही सोच रहे हो तो आपको यह रिलेशनशिप फिजिकल बेस मुझे जरदा नजर नहरा है और पाइल ट तो स्टाट करते हैं आपकी रिडिंग यह मैंने कार्ट पहले से शफल कर रखे थे कर तो लिये थे मैंने शफल लेखिए थापी के सामने मैं खुद भी देखूंगे तो लेट स्टार्ट सेवर पैंटिकल इन रिवर्स फाइब पैंटिकल इन रिवर्स एस उफ कॉप्स और बील उफ फोट्यों पाइल फ्री एक बात तो मैं बता सकते हूं कि आपके इस रिलेशन्शिप में अगर कोई ब्रेक लगी है अगर आप नो कॉन्टेक्ट में हो तो यह प्रमात्मा की दुवरा किया गया है आपको एक डिवाइन पॉटेक्शन दिया गया है आप जिस परसन के लिए भी यह रिडिंग देख रहे हो और यह परसन अपने बहुत बूरे दोर से गुजर कर निकल रहा है प्छले साल से यह आप कह सकते हो जो पिछले दो थीन साल गुजरे होंगे इस परसन के चाहिए मेल हो यह फ को यह फाया था एक बिमा। दिमार लुख गया था इसका कब्स लाइन चलों झाले जाना कि मुचे करना वी क्या है ? आपकर यह ल१ुम को यह फिस परसन को यह नहीं तो कियो जाता है जससे किस डिरेक्शन में जाना है जिस समय है मैं यह रिडिंग कर हूँ यह पंस अनरgy म करना चाहिए आपके मामले में जिसकी वज़े से यहां पर मुझे एक बाहर के लोगों के इंटरफेरेंस बहुत नज़र आ रही है जिसकी वज़े से आपके इस रिलेश्टिप में प्रोग्रम होगी बट मैं इतना जुरू कह सकती हूं कि यह अपने इस बैट पेगे से काफी मेरा दिल दुख रहा है तो या तो यह परसन या आप दोनों मेंसे एक परसन अपनी लाइप से बहुत ही दुखी है बहुत मैसी फिल कर रहा है और बार बर परमात्मा से दुआ मUNG रहा है तो यह आप पान के चलिए अपकर नियर फ्यूचर अच्छा है पहले की मुकाबले लेकिन आप लोगों को आप वो इंसान हो जो प्रमात्मा को मानने वाले इंसान हो और ये परसन भी जिसके लिए आपकी लिडिंग देख रहे हो इस ओफकप यहाँ पर है मन में प्यार है फिलिंग्स है बट उसके जो सारे सरकम्स्टेंसिस है उसके अगेंस्ट है जोस्सद बैंक भी शुफल करके ये भी लेक रहे देख लेते हैं फिर आपी देखते हैं। शस्पीश्योस तै धका इसकी फैमिली में कुछ तो प्रोब्ब्लम हुए है यसी जिसकी वज़े से शयादी वर्ðी फिल मी करपा है इस तो इसकी फैमिली जिस समय मैं यह रिडिंग करें बहुत लाक ओफ कॉंफिडेंस है यह आपको कुछ क्या कहेगा आपको कुछ भी ने यह नहीं कुछ कह सकता इसने लोगों की सबोग बाते सुनी होंगे और जो इसके दिल पर गाह हो गया विश्जज तो मैंने कहा न है यह बहुत एडवाईजर लेता है जिसकी वजहसे इसने जातर विडिसीजन गलत लिये हैं इसने प्रश्च किया आपको और यह जाहतर ही अपनी लाइफ में ऐसे लोगों को मिश्च करता है जू उसके अच्छा वरते जो इसके बारे में तुछसे बचने के लिए, वो सकता है, गलक है है तिसकी वजह से आप ने सुनाया हो कि यह गलत है पर छोड़ने के लिए का यह, कुछ तो इसा है कि, किसी की बैठ है जिसकी वजह से भी चेस्ट गुंधू है. तो यह भी प्रॉब्लम है, चोइस, तो यह परसन इससे में चोइस प्रॉब्लम को सफर कर रहा है, कि आपके टूवर्ड एक्षन ले या ना ले, क्योंकि अभी इसके बूरे वक्त से यह गुजर चुका है काफी हर्तक, क्योंकि काफी हर्तक तुम्हें देख पा रही हूं कि काफी बूरे जो सरकम्सेंस से ठीक हो गया है, तो यहां पर फ्रॉब्लम है कि इसे अपनी फिलिंग्स आपके टूवर्ड शेयर करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, मैं देखना चाहूंगे यहां पर फिलिंग्स हैं और पर क्यों नहीं कर पा रहा, और यहां पर सेवरो पै इसने गलत जज्ज्टो आपको किया है, इसने आपके बारे में कुछ गलत जज्ज्टमेंट बना यह तक गलत सोच रखी थी, हो सकता आपके करेक्टर के बारे में, कि आपके टाइप के हो, चैज टाइम पास वाला समझ लिया था आपको, और जो आप निकले नहीं हो, तो यह स्टक हो गया, इसे यह समझ में नहीं आया कि मैं तो इसे कुछ और समझता था, लेकि यह तो वैसी नहीं निकली, वैसा नहीं निकला, तो बाके में इसने मिस्ट्रस आपको किया है, और गवरा गया है, अब मैं बीरो फॉचुन यहाँ पर उसे क्लारिफाइ करना बहुत ही जादा, और प्लीज मेरे वीवर जो यह रिडिंग देख रहे हैं, थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर प्रेगनंसी इसू भी मुझे नजर आ रहा है, कुछ का तो मुझे अबोशन भी नजर आ रहा है, तो प्लीज इस चीज का ध्यान दीजिएगा, यहाँ परसन आपको बहुत ही पसंद करता है, बहुत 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 हैंसम मालता है, और सेवनो पेंटिएल रिवर्स पी इसका यह भी है, इस ने शायद आपकी प्ले सुंदर्ता देखी उस पे लट्टू हो कर आपकी तुवर्स एक्शन ले लिया, आपको टाइम यह पास वादा माल दिया, बट आफ्टर उसे असास हुआ कि आप तो लोल परसन हो, आप तो एक करेट इनिशियर चाहते हो, मैरिज चाहते हो इस परसन से, तो यह इस वज़े से भी भाग गया, क्योंकि यह आपको बराबर गीवन टेक नहीं दे पाया, यह अंधात हुसल म यहाँ पर मुझे अब तक तो लव की फिलिंग नजर आ रही है, बट यहाँ पर मुझे एक डिवाइन इंटरेंचर सबसे जादर नजर आ रहा है, सरकम्सेंसिस पूर नजर आ रहे है, आपके भी हो सकते हैं, यह परसनल सॉली तो से प्यार है यहाँ पर, लेकि इस बंदे म आपको अपनी फिलिंग भी शेयर नहीं किया है, मुझे यहाँ पर एक तरह से एक कॉंपलेक्स की फिलिंग नजर आ रही है, और यह परसन आप पर क्रश रखता है, यह एक आपका फैन है, एड्मायर है, तो पाल 3 हमारा कोशन था कि आपका यह रिलेशन्शिप लव क्योंकि कार्ट जो मुझे क्लारिटी दे रहे हैं, मैं जूट नहीं हो सकती, यह आपका जो रिलेशन्शिप है, यह अनिकोल है, यहाँ पर यह परसन आपको एक तरह से, इसने आपको पेड़ेस्टिल पर रखा है, आप उसके लिए एक तरह से हिरोईन हो, या हीरो हो, यह करता है, आपकी ब्यूटी करता है, आप जब बात करते होंगे, आपके फेशल एक्सप्रेशन, यह आइस, यह लिप्स, I think everything from your whole body, यह आपको बात करने का तरीका, बैठने का तरीका, यह अभी तक यही नहीं समझ पाया कि यह मेरे पे लट्टू कैसे हो सकती है, तो यहाँ यहाँ पे लस्थ, लग तो बाद में आता है, यहाँ पे एक तरह से यह आपका पे ख्रश रखता है, यहाँ पे ख्रश फिलिंग सबसे जादा है, आपका यह फैन है, आपका यह फैन है, so part 3, this is your reading, अगर यह रिदिंग आपको पसंद आती है, तो प्लीज हमारे चैनल को ल प्लीज हमारे चैनल को बाद में आता है, यहाँ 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 आता है,